अस्सलाम वालेकुम dear students, friends and my subscribers. उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे और ऑनलाइन क्लासेस का जो सिलसिला शुरू हुआ हुआ है उसमें भरपूर दिलचस्पी ले रहे होंगे और अपनी अपनी ज़रूरत के मुताबिक उससे मुस्तफ़ीद भी हो रहे होंगे। Introduction to Political Science के सिलसिले में आज ये हमारा चौथा लेक्चर है, that is about the scope of political science, जिसमें हम ये जानने की कोशिश करेंगे कि what is the scope of political science, political science का स्कोप क्या है, इसका एरिया ऑफ स्टडी क्या है और इसके अंदर हम कौन कौन से मौज़ूआत का मुताला करते हैं। जब हम Political Science या किसी भी मज़मून का स्कोप डिस्कस करते हैं तो दरअसल उसमें इस बात का मुताला किया जाता है कि इस मज़मून के अंदर आप कौन कौन से मौज़ूआत का मुताला करते हैं, इसका दायरा कार क्या है, इसकी वुसअत क्या है, कौन कौन से मौज़ूआत इसमें शामिल हैं। तो स्कोप जो है दरअसल किसी भी मज़मून के दायरा कार को, उसकी हदूद को, उसकी वुसअत को और उसमें बयान किए गए मौज़ूआत को बयान करता है। तो देखते हैं कि what is the scope of political science, lecture number four, and I am Muhammad Nawaz Waraich, political scientist. जी तो Political Science का जो पहला और बुनियादी मौजू है that is the political science as a study of state. Political science का सबसे बड़ा, सबसे बुनियादी और इंतहाई अहम जो मौजू है वो है political science as a study of state. तो Political Science जो है बुनियादी तौर पे रियासत का मुताला है कि रियासत क्या होती है, रियासत वजूद में कैसे आती है, रियासत के मकासद क्या होते हैं या रियासत का क़याम क्यों ज़रूरी है, एक फ़र्द और रियासत के दरमियान ताल्लुक़ की नौइयत क्या है, फ़र्द ज़्यादा अहम है या फिर रियासत को ज़्यादा अहमियत हासिल है। तो Political Science का ये इंतहाई अहम मौजू है। प्रोफेसर गार्नर जो हैं वो Political Science की डेफिनेशन करते हुए कहते हैं political science begins and ends with the study of state. तो कहते हैं कि Political Science जो है वो अपने आगाज़ से लेकर अपने अंजाम तक रियासत का इल्म है। तो गोया Political Science का जो बुनियादी मौजू है, जो सबसे अहम मौजू है, वो रियासत है। The state is as, तो Political Science के अंदर जब हम रियासत का मुताला करते हैं तो रियासत के कौन सी नौइयत जो है उसको डिस्कस किया जाता है। The state as it is, जैसा कि रियासत इस वक्त मौजूद है तो आज की रियासत जो कि मॉडर्न सावरन नेशनल स्टेट कहलाती है, वो क्या है? मॉडर्न सावरन नेशनल स्टेट से क्या मुराद है? ये किन मराहिल से गुजर कर मौजूदा शक्ल को पहुँची है? आज की रियासत का दायरा अख्तियार क्या है? उसके, उसकी मामलात क्या हैं? उसकी सरगर्मियाँ क्या हैं? और पहला इसका मौजू है कि मौजूदा दौर के अंदर रियासत की हैसियत क्या है, उसका मर्तबा क्या है, उसका मुकाम क्या है। तो Political Science जो है वो इस मौजू पर तफसील से बहस करता है। The second option is the state as it has been, कि रियासत जो है ये कैसी रही है, माजी के अंदर रियासत कैसी रही है। कि एक वक्त था कि जब कदीम यूनान के अंदर, एंशिएंट ग्रीक के अंदर जो है there were concept of city states and there were 158 city states. कदीम यूनान के अंदर शहरी रियासत का कंसेप्ट पाया जाता था जो कि regarding area and population they were very small states, कि उनकी आबादी बहुत कम होती थी, उनका रकबा बहुत महदूद होता था। और फिर जब सिटी स्टेट का दौर ख़त्म हुआ तो अंपायर्स का दौर आ गया, फिर खिलाफत का दौर आ गया, और फिर सोलह सौ अड़तालीस के अंदर जो है इन नाइन सिक्सटीन फोर्टी एट जो है जब ट्रीटी ऑफ वेस्टफालिया जो साइन हुआ तो फिर जदीद रियासत का तसव्वुर पेश हुआ। Modern sovereign national and secular states जो है उसका आगाज़ जो है वो ट्रीटी ऑफ वेस्टफालिया पर के दस्तखत होने के बाद हुआ। The state as it ought to be, कि रियासत को होना कैसा चाहना कैसा होना चाहिए। तो एक सवाल ये भी है कि हम सोचते हैं हर शख्स के जहन में एक रोड मैप होता है कि उसकी रियासत को कैसा होना चाहिए, रियासत को क्या काम करने चाहिए अवाम की फलाह बहबूद के लिए, उनके हकूक़ के तहफ़्फ़ुज़ के लिए, उनके जानो माल के और इज़्ज़त के तहफ़्फ़ुज़ के लिए रियासत को क्या क्या करना चाहिए। तो एक कंसेप्ट है ये भी पाया जाता है कि रियासत को, रियासत कैसी है, माजी में कैसी रही है और उसको होना कैसा चाहिए। तो ये एक आइडियल स्टेट जो है वो और जो वेलफेयर स्टेट का कंसेप्ट जो है वो भी इससे इमर्ज करता है। तो the state as it ought to be study is the past and present of the state, कि हम देखते हैं कि हम जब देखते हैं कि माजी में रियासत ऐसी थी, ज़माना हाल में रियासत ऐसी है, और दोनों का जब हम तजज़िया करते हैं तो उसके बाद हम इस नतीजे पर पहुंचते हैं कि रियासत को कैसा होना चाहिए, आने वाले वक्त में रियासत की हैसियत क्या होनी चाहिए और उसका दायरा कार क्या होना चाहिए। तो इस सवाल का जवाब भी जो है वो इस Political Science के अंदर जो है वो डिस्कस किया जाता है।
The next heading है Political science as the study of government. Political science जो है स्टडी ऑफ गवर्नमेंट है, just like political science is study of state. बिल्कुल इसी तरह जो है रियासत, Political Science जो है वो रियासत के साथ साथ हुकूमत का मुताला भी करता है। जो हुकूमत है वो basically that is agent of state, machinery of state. तो रियासत जैसे इदारे का निज़ाम चलाने के लिए, उसके अंदर लॉ मेकिंग प्रोसीजर करने के लिए, लॉ इन्फोर्समेंट का काम करने के लिए और लोगों को जस्टि जस्टिफ जो जस्ट है, जो इंसाफ है, जस्टिस प्रोवाइड करने के लिए जो तंजीम कायम की जाती है, जो ऑर्गेनाइज ऑर्गेनाइज ऑर्गेनाइजेशन कायम की जाती है, that is called government. Government is a working agency of state. Third essential element is state. जो गवर्नमेंट का रियासत है उसका जो थर्ड लाजमी उनसर है, जो थर्ड एसेंशियल एलिमेंट है, that is government. तो रियासत का जो तीसरा लाजमी एलिमेंट है, the third essential element of the state is called government, and along with this government is the working agency of state. Working agency of state से मुराद ये है कि रियासत जैसे इदारे का निज़ाम चलाने के लिए, उसमें लॉ एंड आर्डर को मेंटेन करने के लिए, लॉ इन्फोर्समेंट के लिए, लोगों के राइट्स एंड ड्यूटीज़ को कायम रखने के लिए और लोगों की सरगर्मियों को कंट्रोल करने के लिए जो तंजीम कायम की जाती है, that is government. It makes laws, enforces laws and provide justice. Government का काम क्या होता है, ये गवर्नमेंट का काम क़याम अमल में क्यों लाया जाता है? तो बेसिकली गवर्नमेंट के तीन काम होते हैं और इन तीन फ़राइज़ को सर अंजाम देने के लिए हर गवर्नमेंट जो है उसके तीन बुनियादी इदारे जो हैं वो कायम किए जाते हैं। The first one is legislature, the second is executive and the third organ of the government is called judiciary. The legislature is to make laws and uh, the executive is to enforce the laws and the function of the judiciary is to provide justice. तो हर हुकूमत जो है, हर रियासत के अंदर एक हुकूमत होती है और हर हुकूमत जो है वो तीन बुनियादी इदारों पर मुश्तमिल होती है। The first one is legislature, the second is executive and the third is judiciary. और फिर इन तीनों के काम क्या हैं? लॉ मेकिंग करना, लॉ इन्फोर्समेंट का काम सर अंजाम देना और प्रोवाइड जस्टिस। तो तीनों अदारे जो हैं ये मिलकर ये अदारे जो हैं ये काम जो है सर अंजाम देते हैं।
इसके अलावा एडमिनिस्टर्स द कंट्री, ये मुल्क के अंदर गवर्नमेंट करती क्या है, एडमिनिस्टर्स कंट्री, मुल्क के अंदर नज़्म नस्क कायम करती है, कवानीन को नाफिज करती है, लॉ एंड आर्डर को मेंटेन करती है, मेंटेन्स लॉ एंड आर्डर, ये भी इसका फ्रेज में शामिल है। Organs of the government, forms of organs of the government, I have discuss in detail the organs of the government, and the second is forms of government. There are so many forms of government, for example parliamentary form of government और presidential form of government, unitary form of government and federal form of government, democracy या democratic form of government, aristocracy जो है वो फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट है, monarchy is another form of government. So there are so many forms of government. तो Political Science जो है इन तमाम जो निज़ाम हुकूमत हैं उनके ऊपर बहस करता है। Political Science का ये बुनियादी मौजू है। Political Science की जब हम डेफिनेशन करते हैं, the first definition of Political Science is the study of state, और इसकी जो दूसरी डेफिनेशन की जाती है that is the study of government. Political Science is the study of government. Just as a man cannot exist without a head, a state cannot exist without a government. Government कितनी ज़्यादा अहमियत की हामिल होती है, गवर्नमेंट का अदारा, गवर्नमेंट की तंजीम किस कदर अहम है, उसकी इंपॉर्टेंस क्या है, तो इसका अंदाज़ा स्टेटमेंट से लगाया जा सकता है। Just as a man can not exist without a head, जैसा कि एक इंसान जो है अपने सर के बगैर, अपने हेड के बगैर नहीं रह सकता। A state can not exist without a government, इसी तरह एक रियासत जो है वो गवर्नमेंट के बगैर नहीं रह सकती। गोया इंसानी जिस्म के अंदर जो अहमियत जो है, जो इम्पोर्टेंस है, जो हेड को हासिल है, जो सर को, इंसान के सर को जो अहमियत हासिल है, वही अहमियत एक रियासत के अंदर हुकूमत की होती है। सर का काम बेसिकली जो है वो गौर फ़िक्र के साथ होता है, फ़हम व तफ़हीम के साथ होता है, मसाइल को, मामलात को अकली बुनियादों पर देखने और अकली बुनियादों पर हल करने के साथ होता है। तो गवर्नमेंट का काम भी बेसिकली यही होता है। तो ये बहुत अहम जो है वो एग्जांपल है, just as a man can not exist without a head, a state can not exist without a government. जिस तरह एक इंसान अपने सर के बगैर ज़िंदा नहीं रह सकता, यानी इंसानी जिस्म का कोई एक जो पार्ट है अगर वो कट जाए, उसकी टांग कट जाए, बाजू कट जाए, तो वो ज़िंदा रह सकता है, लेकिन अगर उसका सर कट जाए तो फिर वो ज़िंदा नहीं रह सकता। इस तरह रियासत जो है गवर्नमेंट के बगैर जो है उसका कोई कंसेप्ट नहीं है। गवर्नमेंट के बगैर दुनिया में कोई रियासत जो है वो अपने वजूद को बरकरार नहीं रख सकती, क्योंकि गवर्नमेंट ही वो अदारा है जो रियासत के अंदर एडमिनिस्ट्रेशन कायम करता है, rules and rules and regulations कायम करता है, लॉ एंड ऑर्डर को मेंटेन करता है, शहरियों के जानो माल के तहफ़्फ़ुज़ के लिए इकदाम करता है। तो अगर गवर्नमेंट का इख्तिताम हो जाए, गवर्नमेंट ख़त्म हो जाए, तो रियासत जो है उसके अंदर अनारकी फैल जाती है, लाकानूनियत फैल जाती है, इंतशार और बदअमनी फैल जाएगा, तो जिससे रियासत का वजूद जो है ख़तरे में पड़ सकता है। इसलिए इसको गवर्नमेंट को रियासत के अंदर वो अहमियत दी गई है जो कि इंसानी जिस्म के अंदर एक सर को जो है वो अहमियत हासिल होती है। It means कि गवर्नमेंट जो है बहुत इंपॉर्टेंट अदारा है और इसके बगैर रियासत का जो वजूद है उसे बरकरार नहीं रखा जा सकता और ये Political Science का इंतहाई ज़्यादा अहमियत का हामिल मौजू है कि गवर्नमेंट क्या होती है और निज़ाम हुकूमत क्या होते हैं, इनके ऊपर Political Science in detail जो है वो डिस्कस करता है। Political science as a study of political theory. तो Political Science का जो तीसरा मौजू है जिसके ऊपर Political Science बहस करता है या Political Science की जब हम वुसअत बयान करते हैं तो तीसरी अहम जो उसकी उसका दायरा कार है that is political science as a study of political theory. तो Political Science जो है उसके अंदर हम जो मुख्तलिफ सियासी नज़रियात हैं, जो पॉलिटिकल थ्योरीज हैं, सियासी तसव्वुरात हैं, उनका मुताला भी करते हैं। Political theory is the explanation of the nature. कि पॉलिटिकल थ्योरी क्या है? Political theory basically is the study of nature और explanation of nature and functions of the state of political system. Political theory में दरअसल नेचर की वजाहत की जाती है और रियासत जो है उसका जो पॉलिटिकल सिस्टम है, उसके जो मुख्तलिफ फंक्शंस हैं, उसका जो मुख्तलिफ निज़ाम है, उसके मुतल्लिक मुख्तलिफ तसव्वुरात जो हैं पेश किए जाते हैं। It dealt with such concepts as origin of state. ये जो उसमें कंपोजिंग की गलती है इस स्लाइड के अंदर, आप इसको ठीक कर लीजिएगा। ये है origin, O R I G I N, ये जो जी लिखा हुआ है इसकी जगह पे बेसिकली are है, तो आप इसको ठीक कर लीजिएगा। Concepts as origin of the state, government, justice, liberty, rule of law, social contract, separation of power, ideal state, utilitarianism, two nation theory etcetera. तो जब हम इसको डिस्कस कर रहे होते हैं कि political science as the study of theory, political theory, तो इसमें बहुत सारे नज़रियात जो हैं जो पॉलिटिकल पॉलिटिकल थ्योरीज पर मबनी हैं उनका मुताला किया जाता है। जस्ट लाइक यूटिलिटेरियनिज्म नज़रिया अफादियत है, आइडियल स्टेट है यानी मिसाली रियासत जो कि अफलातून ने पेश की, कंसेप्ट पेश किया, उसका मुताला है। और सेपरेशन ऑफ पावर्स है, चेक्स एंड बैलेंस है, आइडियलिज्म है, इंडिविजुअलिज्म है, बेशुमार मुख्तलिफ थ्योरीज हैं जिनका मुताला जो है Political Science के अंदर जो है वो किया जाता है। इस तरह justice, liberty, rule of law और सोशल कॉन्ट्रैक्ट। सोशल कॉन्ट्रैक्ट के बारे में मैं थोड़ी सी वजाहत करना चाहता हूँ कि सोशल कॉन्ट्रैक्ट जो है बेसिकली एक नज़रिया है, एक पॉलिटिकल थ्योरी है जो कि थॉमस हॉब्स, जॉन लॉक और रूसो ने पेश किया है। तो जॉन लॉक जो है, जो सबसे पहले इसको थॉमस हॉब्स ने पेश किया और उसकी किताब है लिवियाथन, जिसके अंदर उसने अपना सोशल कॉन्ट्रैक्ट पेश किया है। उसके बाद जॉन लॉक जो है उसने इसके ऊपर तफसील से बात की है, जिसके अपनी किताब ऑन सिविल गवर्नमेंट के अंदर बात की है। उसके बाद रूसो है और रूसो ने जो है अपना सोशल कॉन्ट्रैक्ट जो है अपनी किताब जिसका नाम भी सोशल कॉन्ट्रैक्ट है उसके अंदर उसने अपना नज़रिया जो है वो सोशल कॉन्ट्रैक्ट पेश किया है। तो सोशल कॉन्ट्रैक्ट का जो बुनियादी मौजू है इस इस थ्योरी का वो ये है कि रियासत जैसे अदारे का क़याम कैसे अमल में आया। गौर से सुनिएगा कि social contract, theory of social contract जो है इसका बुनियादी मौजू है, इसका थीम ये है कि रियासत का क़याम कैसे वजूद में आया। तो सोशल कॉन्ट्रैक्ट के मुताबिक जो है रियासत अल्लाह ताला की तख्लीक की हुई नहीं है, बल्कि रियासत को इंसान ने ख़ुद तख्लीक किया है और रियासत एक कॉन्ट्रैक्ट के ज़रिए, एक मुआहदे के ज़रिए वजूद में आई है। यानी लोगों ने जो है वो ख़ुद इसका क़याम जो है वो अमल में लाया है, ख़ुद इसको क़याम किया है। तो एक थ्योरी ये है कि थ्योरी ऑफ डिवाइन राइट के रियासत अल्लाह ताला ने तख्लीक की है। तो सोशल कॉन्ट्रैक्ट के मुताबिक जो है रियासत को इंसान ने ख़ुद तख्लीक किया है। तो सोशल कॉन्ट्रैक्ट जो है उस इस थ्योरी के ऊपर जो है Political Science बड़ी तफसील के साथ बहस करता है। सेपरेशन ऑफ पावर ये मॉन्टेस्क्यू की थ्योरी है, जिसके अंदर वो कहता है कि हुकूमत करने के जो अख्तियारात हैं जिनका ताल्लुक लॉ मेकिंग, लॉ इन्फोर्समेंट और टू प्रोवाइड जस्टिस के साथ होता है, उनको तीन इदारों के दरमियान यानी लेजिस्लेचर, एग्जीक्यूटिव और जुडिशरी के दरमियान तकसीम कर देना चाहिए। और इन अख्तियारात को इन तीनों इदारों के दरमियान यानी लेजिस्लेचर, एग्जेक्टिव और जुडिशरी के दरमियान इस तरह तकसीम कर देना चाहिए कि कोई भी इदारा दूसरे इदारे के मामलात में मुदाखलत ना कर सके। यानी जब लेजिस्लेचर जो है वो कानून बना रही हो तो एग्जेक्टिव जो है या जुडिशरी जो है उस पर असरअंदाज ना हो सकती हो। और जब एग्जेक्टिव जो है वो रियासत का नज़्म नस्क चला रही हो, रियासत का निज़ाम हुकूमत जो है वो चलाया जा रहा हो, तो फिर लेजिस्लेचर या जुडिशरी जो है उस पर असरअंदाज ना हो सकती हो। और फिर जब जुडिशरी जो है वो इंसाफ फ़राहम कर रही हो तो एग्जेक्टिव के पास और जो जो लेजिस्लेचर है उसके पास कोई ऐसा अख्तियार नहीं होना चाहिए कि जो इंसाफ के अमल को मुतासर कर सके और अपनी मर्ज़ी का इंसाफ ले सके। तो ये बेसिकली सेपरेशन ऑफ पावर्स की थ्योरी जो है ये फ्रांसीसी मुफक्किर मॉन्टेस्क्यू ने पेश की है, जिसने ये नज़रिया अपनी मशहूर किताब द स्पिरिट ऑफ लॉज में पेश किया है। द नेक्स्ट स्लाइड है political science as a study of individual rights. तो Political Science के अंदर जो है हम फ़र्द के हकूक़ का भी मुताला करते हैं, इसके साथ साथ फ़र्द के जो फ़राइज़ हैं, बोथ राइट्स एंड ड्यूटीज़ जो हैं, दोनों को जो है वो ज़ेर बहस लाया जाता है। तो Political Science ना सिर्फ एक फ़र्द के, एक शहरी के राइट्स को ज़ेर बहस लाता है, बल्कि उसके वो ड्यूटीज़ को भी ज़ेर बहस लाता है। तो Political Science basically also studies the political rights, social rights, economic rights, religious rights and liberty of individuals. तो Political Science के अंदर जो है शहरियों के तमाम जो हकूक़ होते हैं, चाहे वो पॉलिटिकल राइट्स हों, चाहे वो सोशल राइट्स हों, उनका ताल्लुक मुआशी हकूक़ के साथ हो, इकनॉमिक राइट्स के साथ हो, या मजहबी हकूक़ के साथ हो, या फिर फ़र्द की आज़ादी हकूक़ के साथ हो, तो इन Political Science में तमाम मौज़ूआत के ऊपर जो है वो बहस की जाती है और ये Political Science के इंतहाई अहम मौज़ूआत शुमार होते हैं। इसमें पॉलिटिकल जो राइट्स होते हैं उसके बारे में थोड़ी सी मैं तफसील बयान करना चाहता हूँ कि पॉलिटिकल राइट्स जो हैं, जो सियासी हकूक़ होते हैं, ये वो हकूक़ होते हैं जिनके ज़रिए एक फ़र्द जो है वो सियासी सरगर्मियों में शरीक हो सकता है। वो हकूक़ जो किसी फ़र्द को सियासी मामलात में, सियासी सरगर्मियों में या सियासी अमल के अंदर शरीक होने के मौक़े फ़राहम करते हैं, they are called political rights. तो पॉलिटिकल राइट्स का ताल्लुक जो है बेसिकली एक जमहूरी निज़ाम हुकूमत के साथ है, जहाँ पे जमहूरी जमहूरियत का निज़ाम पाया जाता है, डेमोक्रेटिक सिस्टम पाया जाता है, सिर्फ वहीं पे पॉलिटिकल राइट्स होते हैं। जहाँ बादशाहत हो, आमरीयत हो, डिक्टेटरशिप हो, या कम्युनिज़म हो, या या फाशिज़म हो, तो इस तरह के जो जाबराना निज़ाम हुकूमत हैं उनके अंदर जो है पॉलिटिकल राइट्स का कोई तसव्वुर जो है वो नहीं है। तो ये सिर्फ एक जमहूरी माशरे के अंदर और जमहूरी सियासी निज़ाम के अंदर ही है वो मिलते हैं।
Political science also deals with the duties. तो ये सिर्फ फ़र्द के हुकूक की बात नहीं करता, बल्कि ये लोगों की जो ड्यूटीज़ हैं, लोगों के जो फ़राइज़ हैं, उनके बारे में भी बात करता है। तो Political Science के मुताला से जो है ये भी पता चल जाता है कि राइट्स ज़्यादा इंपॉर्टेंट होते हैं या ड्यूटीज़ ज़्यादा जो है इंपॉर्टेंट होती हैं। It deals with the relationship between man and state. तो Political Science जो है इसका एक अहम मौजू ये भी है कि ये अफराद के दरमियान जो मामलात होते हैं, दो अफराद के दरमियान, दो आदमियों के दरमियान जो मामलात होते हैं, उनको भी ज़ेर बहस लाता है और इंसानों और रियासत के दरमियान, यानी शहरियों और रियासत के दरमियान जो मामलात होते हैं उनको भी डील करता है। तो Political Science जो है वो सिर्फ जो है वो रियासत और हुकूमत की बात नहीं करता, बल्कि वो शहरियों की भी बात करता है। इसका बहुत अहम मौजू है कि एक शहरी दो शहरियों के दरमियान जो मामलात होते हैं, उनके बाहमी जो हुकूक होते हैं, बाहमी जो फ़राइज़ होते हैं वो क्या हैं, और उनको तय करने के लिए सिविल लॉज जो हैं बनाए जाते हैं, दीवानी कवानीन जो हैं बनाए जाते हैं। और ऐसे मामलात जिनका तल्लुक एक फ़र्द और रियासत के साथ हो, यानी वो अफराद और स्टेट के दरमियान हो, उनको तय करने के लिए भी रियासत कानून साजी करती है। और ऐसे कवानीन जो हैं they are called criminal laws, यानी उनको फौजदारी कवानीन जो है वो कहा जाता है। नेक्स्ट है Political Science as the study of constitutions. Political Science का एक और बहुत अहम मौजू है, वो है दसातीर का मुतालिया। मुख्तलिफ मुल्कों के जो आइन हैं, जो कॉन्स्टिट्यूशंस हैं, उनका मुतालिया जो है Political Science में भी शामिल है। तो constitution is an aggregate of fundamental principles or established rules that constitute the basis of state and government. Constitution basically क्या होता है? ये बुनियादी उसूल ज़वाबित का मजमुआ होता है। बुनियादी उसूल ज़वाबित का वो मजमुआ जिसके मुताबिक रियासत का स्ट्रक्चर तैयार किया जाता है, हुकूमत का स्ट्रक्चर तैयार किया जाता है और शहरियों और रियासत के बाहमी तल्लुक का तयन किया जाता है और लोगों के हुकूक व फ़राइज़ जो हैं वो बयान किए जाते हैं। तो ये बेसिकली सुप्रीम लॉ होता है, रियासत का जो सुप्रीम लॉ है that is also called constitution. It determines the rights and duties of individuals. ये बात हो गई कि कॉन्स्टिट्यूशन ही जो है वो शहरियों को उनके हकूक़ फ़राहम करता है। ये बात ज़हन में रखें कि शहरियों को जो हकूक़ हासिल होते हैं वो उनकी गवर्नमेंट्स नहीं देती बल्कि रियासत देती है, और रियासत शहरियों को ये हकूक़ आइन के ज़रिए देती है। लिहाजा कोई हुकूमत जो है वो इन हकूक़ को ना तो ज़ब्त कर सकती है ना ख़त्म कर सकती है। और अगर कोई हुकूमत ऐसा करती है तो मुतासरा फ़र्द को या शहरियों को उस इकदाम को जिसके ज़रिए हुकूमत उनके हकूक़ को ज़ब्त कर रही हो या उनमें मुदाखलत कर रही हो, उसके ख़िलाफ़ अदालत में जाने का हक हासिल होता है। Constitution as a supreme law of state. Constitution जो है रियासत का सुप्रीम लॉ होता है, सबसे आला और बरतर जो है वो कानून होता है। ये बेसिकली रियासत की विल होती है, रियासत के रियासत की विल होती है कि रियासत चाहती क्या है, रियासत की मंशा क्या है, रियासत की नेचर क्या है, तो ये उसको जो है डिस्कस करता है। Comparison of constitutions of the state. और फिर Political Science में हम मुख्तलिफ़ रियासतों के दसातीर का मुताला करते हैं, जैसे Political Science जो है वो अमेरिकन कॉन्स्टिट्यूशन का और ब्रिटिश कॉन्स्टिट्यूशन का, इसके अलावा जो है वो टर्किश कॉन्स्टिट्यूशन है, यूएसएसआर का कॉन्स्टिट्यूशन है, स्विट्ज़रलैंड का कॉन्स्टिट्यूशन है, पाकिस्तान का, बेशुमार चाइना का कॉन्स्टिट्यूशन है, इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन है। तो कई मुल्कों के कॉन्स्टिट्यूशन का मुताला किया जाता है और फिर उनका आपस में कंपैरिजन भी किया जाता है। जैसा कि हमारे यहाँ बीए के सिलेबस के अंदर जो है अमेरिकन कॉन्स्टिट्यूशन को, ब्रिटिश कॉन्स्टिट्यूशन को, स्विस और पाकिस्तान के कॉन्स्टिट्यूशन को निसाब में शामिल किया गया है। इस तरह जो है एक स्टूडेंट जो है वो इस ना सिर्फ कॉन्स्टिट्यूशन से वाकिफ़ हो जाता है बल्कि उसको इस बात का भी इल्म हो जाता है कि कॉन्स्टिट्यूशन की वर्किंग कैसे होती है, कॉन्स्टिट्यूशन की इंपॉर्टेंस कैसे होती है, एक मुहज़्ज़ब माशरा किसे कहते हैं, एक सिविलाइज सोसाइटी जो है वो कौन सी होती है, ऐसी सोसाइटी जो किसी आइन और कानून के ऊपर कारबंद हो, उसको जो है वो सिविलाइज सोसाइटी जो है वो कहा जाता है। ये Political Science के मुताले का ये फ़ायदा होता है कि फ़र्द के अंदर जो है, शहरियों के अंदर जो है आइन की अहमियत और उनका तकद्दुस जो है पैदा होता है। जी, यहाँ पे इस वीडियो का इख्तिताम होता है। तो इसके अंदर आपने चंद ऐसे मौज़ूआत देखे जिनका मुताला हम Political Science में करते हैं। Political Science as a study of state, Political Science as a study of government, Political Science as a study of political theory and Political Science as a study of constitutions. तो इसमें और भी बहुत सारे मौज़ूआत को आप ऐड कर सकते हैं। Political Science as the study of law है, Political Science as the study of different forms of government, Political Science as a study of political parties. तो कई इसके मौज़ूआत हैं। आसान लफ्ज़ों में इसको आप यूँ समझ सकते हैं कि Political Science के अंदर जितने भी मौज़ूआत हैं, जितने भी चैप्टर्स हैं, जितने आप चैप्टर्स पढ़ते हैं, they are all scope of Political Science. तो फ़र्ज़ करें, एक ट्रिक है मैं आपको बताना चाहता हूँ कि अगर ये सवाल आपको पेपर में आता है और आप किसी वजह से तैयार नहीं कर पा रहे, तो फिर बेहतर होता है कि आप ने जो Political Science में जितने भी चैप्टर्स पढ़े हैं हर चैप्टर की एक हेडिंग डिज़ाइन करें और उसके ऊपर जो है वो एक पैराग्राफ आप जो है उसको डिस्कस कर सकते हैं। यहाँ पे इस वीडियो का इख्तिताम होता है। अल्लाह ताला आपका हामी व नासिर हो। अल्लाह ताला आपको आसानियाँ अता फ़रमाए और आसानियाँ तकसीम करने की तौफ़ीक अता फ़रमाए। आपसे दरख्वास्त है कि अल्लाह ताला से हमेशा दुआ गो रहा करें कि जिस मुसीबत के अंदर जो है पूरी दुनिया जो है फंसी हुई है, अल्लाह ताला सबको इससे निजात अता फ़रमाए और अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे। अल्लाह हाफिज़।